तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे सर्वोटेक पावर सिस्टम के बारे में। तकरीबन तकरीबन दो परसेंट की गिरावट है। तो बेसिकली यहाँ पर कंपनी के फंडामेंटल नहीं, हम टेक्निकल्स पे जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ से अगर स्टॉक नीचे जाता है तो कहाँ तक गिरावट हो सकती है। अगर पिछले पाँच दिनों की बात करें तो छः परसेंट की गिरावट, पिछले एक मंथ में बीस परसेंट की गिरावट, छः मंथ में दो परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले एक साल में तकरीबन तकरीबन दो सौ अस्सी परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्स चार्ट देखें तो कंपनी ने तकरीबन तकरीबन तीन हज़ार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न निकाल के दिए हैं। जो शेयर किसी टाइम पे दो रुपये एक रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा था वो सीधा गया सौ रुपये तक और स्टॉक ने आपको तकरीबन पाँच हज़ार परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न भी निकाल के दिए अगर हम लो से हाई की बात करें तो अब चलते हैं सीधा इनके टेक्निकल चार्ट्स पे। तो यहाँ पर अगर हम सर्वोटेक पावर की बात करें तो बहुत सी चीज़ें हैं जो एक साथ स्टॉक में हमें होती हुई नज़र आ रही हैं। सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम मैं आपको बताऊँ वो दो हैं कि यहाँ से दो चीज़ें निकल के आती हैं। एक तो जो हमारी ट्रेंड लाइन है, स्टॉक ने उसे ब्रेक कर दिया आज, ये देख सकते हैं आप। तो अभी यहाँ से गिरावट के चांसेस भी बढ़ चुके हैं। ऊपर से साढ़े सात सौ के का वॉल्यूम भी स्टॉक जो है वो जनरेट करके दे रहा है, तो वॉल्यूम ठीक ठाक है। और अभी एक और ट्रेंड लाइन है जो यहाँ पर स्टॉक को सपोर्ट का काम कर सकती है। तो अभी हम कोई भी बड़ा डिसीज़न नहीं लेंगे अगर हमें स्टॉक में एग्जिट भी करना है। जब भी हम चार्ट्स को देखते हैं तो बहुत सी चीज़ें हमें एक साथ लेके चलनी पड़ती है ताकि हमारी जो विनिंग प्रोबेबिलिटीज़ हैं वो इंक्रीज़ हो जाए। अगर मैं इस ट्रेंड लाइन को अभी डिलीट कर दूँ तो आप यहाँ पर एक देख सकते हैं कि सपोर्ट में स्टॉक जो है वो ट्रेड करता हुआ नज़र आया था। तो अभी पहले भी इसी लेवल पर स्टॉक ने कई बार सपोर्ट लिया, आप देख सकते हैं। तो तकरीबन तकरीबन वहीं पर अब स्टॉक जो है वापस आ चुका है। तो अभी भी अगर आप एग्जिट करने के मूड में हैं कि लॉस हो रहा है तो शायद नीचे आ जाएगा, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। स्टॉक में अभी भी काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है। और अर्निंग सबसे बड़ी बात है कि कंपनी की अर्निंग के दिन ही गिरावट हुई थी, क्योंकि जितनी एक्सपेक्टेशंस थी रिजल्ट उतनी ज़्यादा अच्छे और पॉजिटिव रिजल्ट हमें दे नहीं पाया। और ये जो कैंडल है ये उसी दिन बनी, स्टॉक में फिर गिरावट आ गई, वापस से सस्टेन करने की कोशिश की बट वो पॉसिबल नहीं हुआ और स्टॉक नीचे आ गया। आज की बात करें तो सुबह तो वॉल्यूम ठीक ठाक था, बायर्स बड़े ज़बरदस्त तरीके से हैवी हो चुके थे, स्टॉक ऊपर गया काफ़ी ज़्यादा ऊपर और स्टॉक ने तकरीबन तकरीबन जो हाई बनाया आज वो बनाया बयासी रुपये कुछ पैसे का। उसके बाद जो लो बनाया वो बनाया तकरीबन पचहत्तर पैसे का। तो आसपास तीन पाँच से सात रुपये का जो गैप हमें स्टॉक में दिखाई दिया। अभी भी सेवेंटी सिक्स पॉइंट फोर्टी पैसे के अराउंड स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो अभी अगर आप एग्जिट करने के मूड में हैं या फिर फ्री एंट्री लेने के मूड में हैं तो आपको एडवाइस दूंगा कि थोड़ा सा वेट कर लो एक आधे दिन का, और स्टॉक बिल्कुल सपोर्ट पे है, यहाँ से रिवर्सल के चांसेस भी हैं, तो उसी के बाद कोई डिसीजन लेना। अभी ब्रेकआउट आने दो, अगर यहाँ से ब्रेकआउट आता है तो मैं आपको खुद बता दूंगा कि अब एग्जिट करने का टाइम है, लॉस बुक कर लो या फिर अगर प्रॉफिट कम हो रहा है तो उसे बुक करके अपना पॉजिटिव पैसा सिक्योर कर लो। फिर भी इस शेयर को लेके कोई भी क्वेरी अगर आप चाहते हैं कि इनके अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करो ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे मिस ना हो।